तो यहां पर विटामीन और विटामीन का कोड यहां पर याद करवाया जा रहा है और पता होना चाहिए कि विटामीन का खोड जो है न वो फंक के द्वारा किया गया था ठीक है तो यहां पर फंक के द्वारा विटामीन का खोड किया गया और कुछ महत्पूर्ण विटामीन related question exam में आते रहता है जैसे कि यहाँ पर vitamin का नाम दिया गया A, B, C, D, E, R, K तो हम लोग पूरा-पूरा code से हम लोग पूरे vitamin को clear रखेंगे तो आप देख पा रहें कि vitamin के ऊपर में जो है ना रहसाइनिक नाम को लिखा जाएगा और उसके नीचे यानि vitamin के नीचे उस vitamin के कमी से होने वाले रोग का नाम लिखा जाएगा तो यहाँ पर code जो है ना वो double letter के form में हम लोग याद रखेंगे रख एक टॉफी रख एक टॉफी उसी तरह से है ना उसके कमी से होने वाले रोग रवे सारे वर यानि कि आप बहले बात ही देख पा रहे हैं कि vitamin A का रसाइनिक नाम रह से रेटिनॉल होगा रेटिनॉल vitamin B यानि B यानि B1 क्योंकि B का ब्रांच होता है B1, B2, B3, B5, B6, B12 तो यहाँ पर जो है ना वो vitamin 1 का रसाइनिक नाम था से थाइमिन बताया गया C का जो है A से स्कॉर्बिक अमल बताया गया D का क से कैल्सी फिरोल बताया गया E का ट से टेको फिरोल बताया गया और K का फि से फिलिक्वी नॉन फिलिक्वी नॉन ओके डियर तो यहाँ पर A, B, C, D, E और K जो वितामिन है उसका कोड क्या हो गया तो राथ, एक, टाफे राथ, एक, टाफे रेटिनल, थाई-मीन स्कॉर्विकेसिड, कैल्सिफ रोल टेकोफ रॉल, फिलिक्वी नॉन उसी तरह से इसकी कैमि से होने वाले रोग का कोड दिया जा रहा है और आप देख पा रहे है यहां पर चैकमि से होने वाले रोग का हैना कोड दिया गया है रवे सारे वर यानि भिटामिन का नाम आपको पता है A, B, C, D, E, और K यानि A की कमी से रह से रतौन दे B1 की कमी से B से बेरी-बेरी C की कमी से सस करवी D की कमी से रह से रिकेट्स और यह जो D है ना इसका सोर्से जो है ना से इन फॉर में वो सनलाइट होता है ऐसा नहीं कि सूर्से के परकास में आप खड़े हो जाए तो आपको विटामिन D की प्राप्ती होती है यानि कि सूर्से के परकास की और रीड के हड़ी के तरफ तैलिये पदार्थ लगा कर कि आप अगर बिदमान रहते हैं तो आपको विटामिन D की प्राप्ती होगी यानि कि रीड के हड़ी के उपर तैलिये पदार्थ काल सेवन करने से और सूर्से के परकास के तरफ रीड की हड़ी करकर बैठने से विटामिन D की प्राप्ती होती है उसे के बाद जो है आप देख पा रहे हैं कि विटामिन E और विटामिन E की कमी से बांजपन यानि कि वैसी महिला जो बच्चे को जन्द नहीं दे पाती हो यहाँ पर के, के बोले तो र और र से रत का थक्का ना बनना यानि रत का थक्का बनने में कौन सा विटामिन मजददगार होता है तो वो आपका के होगा, है ना तो इसलिए आप लोग को लास्ट में एक बार फिर से क्याप ले लिया जा रहा है कि विटामिन का नाम दिया गया A, B, C, D, E, R, K उसके रसाइनिक नाम का कोट दिया गया, जोड़ा जोड़ा अक्षर के रुप में है ना, तो यहाँ पर देख रहे हैं, रत, एक, टॉफी और उसके कमिस होने वाले रुप का नाम दिया गया, रवे सारे वर यानि कि A का रसाइनिक नाम रस से रेटिनॉल B1 का रसाइनिक नाम था से थाइमीन, C का A से स्कॉर्विक आमल, D का कैसे कैलसी फिरॉल, E का टैसे टेको फिरॉल और K का फी से फिलिक विलॉल, और इसके कमिस होने वाला रोग का नाम बताया गया, कि A की कमिसे रह से रतौन थे, B1 की कमिसे, हैना, B से बेरी-बेरी, हैना, C की कमिसे ससस करवी, D की कमिसे रह से रिकेट्स, और E की कमिसे आपका बस से बांज पर्ण, और K की कमिसे आपका तो इस तरह से आप लोग को बिटामिन का कोड दिया गया है, हाँ ना, तो आप लोग जो है, इस तरह से अब आप लोग याद रखेंगे, ठीक है, ओके,